हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Diler Purvanchal में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे आखिर क्यों यूपी के बाहुबली पूर्व सांसद उमाकांत यादव और उनके दोनों पुत्र दिनेशकांत यादव और रविकांत यादव के ऊपर मुकदमा दर्ज हुआ। आपको बताते चलें कि बाहुबली उमाकांत यादव यूपी के बड़े बाहुबली कहे जाते हैं। उनको उनके समर्थक शेरे पूर्वांचल नाम से पुकारते हैं। बाहुबली उमाकांत और उनके दोनों पुत्र के ऊपर मुकदमा दर्ज हुआ है। उमाकांत यादव और उनके दोनों पुत्र के ऊपर तोड़फोड़ और धमकी देने के आरोप में मुकदमा दर्ज हुआ है। नगर के हुसैनगंज मोहल्ले के निवासी केदारनाथ जायसवाल ने उनके ऊपर मुकदमा दर्ज कराया है। केदारनाथ जायसवाल ने कहा, उनकी भारी गांव स्थित आजमगढ़ मार्ग पर एक भूमि है, उस पर कई सालों से विद्यालय बन रहा है और बाहर की तरफ कई दुकानें बना रखी हैं जो कि किराए पर उठाया है। उन्होंने कहा कि 18 अगस्त को बाहुबली पूर्व सांसद उमाकांत यादव अपने दोनों पुत्र दिनेशकांत यादव और रविकांत यादव और अपने समर्थकों के, के साथ पहुंचकर किराएदार राजेश गुप्ता के मेडिकल स्टोर पर दुकान को तत्काल खाली कराने को कहा। बाद में गाली गलौच, तोड़फोड़ की और सभी दुकानदारों को तत्काल दुकान खाली करने के लिए कहा और बाद में धमकाया भी। केदारनाथ जायसवाल की तहरीर पर पुलिस ने बाहुबली उमाकांत यादव और उनके दोनों पुत्र दिनेशकांत और रविकांत यादव के ऊपर दुकान में कब्जा करने और जान से मारने की धमकी देने के मामले में मुकदमा दर्ज कराया है। तो इसी कारण बाहुबली उमाकांत यादव और उनके पुत्रों पर मुकदमा दर्ज हुआ है। अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगे तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।